वो सम्मान सुर्ब मोदी का नहीं है वो सम्मान हर भारतिय का है आप सब का है भारत ने जी ट्वेंटी का सफल सम्मेलन किया तो ये आपके आशिरवात से हुआ भारत का तिरंगा चंद्रमा पर वहां पहुँचा जहां कोई नहीं पहुँच सका तो ये आपके आशिरवात से हुआ दस वर्षों में भारत ग्यारवे नंबर से उपर उटकर पांचवे नंबर की आर्थिक महाशक्ति बना ये भी आपके आशिरवात से हुआ और अब मुझे अपने तीसरे तम में अब मुझे आने वाले सालों में भारत को दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक तांकत बनाने के लिए आपके आशिरवात चाहिए हर्याना के मेरे भाई और भेनों विक्सित भारत मनाने के लिए हर्याना का विक्सित होना भी बहुत जरूरी है और हर्याना तभी विक्सित होगा जब यहां आदुनिक सडके बनेगी हर्याना तभी विक्सित होगा जब यहां रेलिवे का आदुनिक नेटवर्क होगा हर्याना तभी विक्सित होगा जब यहां बड़े और अच्छे अस्पताल होंगे थोड़ी देर पहले ही मुझे ऐसे अनेक कामों से जुड़ी लगबग दस हजार करोब रुपिय की परियोजना हैं हर्याना को सौपने का आउसर मिला है इसमें रेवाडी एम्स है गुरुगराम मेट्रो है कई रेल लाइन है नई ट्रेन है इनमें जो तीसर में क्रश्ण सरकेट योजना से बना एक आधुनी और भव्य मुजियम भी है और प्रपुराम के आथिरवाद ऐसे है कि आजकल मुझे हर स्थान पर ऐसे पवित्र कामों से जुड़ने का आउसर मिल जाता है यह राम जी की कुरुपा है यह मुजियम भगवान स्रीकर्ष्ण के गीता संदेश और इस पावन धरा की भूमिका से दुनिया को परिचित कराएगा मेरे बाडी सहीत पूरे हर्याना के लोगों को इन सुविधाओं के लिए बहुत बहुत बधाई देता हूँ भाई और भेनों आज कल देश और दुनिया में मोदी की गारंटी की बहुत चर्चा है और रेवाडी तो मोदी की गारंटी का सबसे पहला गवा है यहाँ पीएम पत के उमिद्वार के रूप में मैंने देश को कुछ गारंटीयां दी थी देश की इच्छा थी कि दुनिया में भार्व की साख बड़े यह हमने करके दिखाया है देश की इच्छा थी क्या योध्या में प्रभु राम का भव्य मंदिर का निर्माण हो आज पूरा देश भव्य राम मंदिर में विराजे राम लला के जर्शन कर रहा है और तो और कॉंग्रेस के लोग जो लोग हमारे बगवान राम को कालपनिक बताते से जो कभी नहीं चाहते थे कि आयोध्या में प्रभु राम का मंदिर बने वो भी अब जय सिया राम बोलने लगे है जाथियों कॉंग्रेस ने दसकों तक जम्मु कश्मीर से आर्टिकल तिन सो सत्तर आर्टिकल तिन सो सत्तर हटाने पर रोडे अटकाए थे मैंने आपको गारंटी दी थी कि जम्मु कश्मीर से आर्टिकल तिन सो सत्तर हटा कर रहूँगा आज कॉंग्रेस की लाग कोशिश के बावजोत आर्टिकल तिन सो सत्तर हटिहास के पन्नों में खो गया है आज जम्मु कश्मीर में महिलाओं दलीतों पीछडों आदिवासियों को उनके हक मिलने लगे इसलिए ही तो लोगों ने एक और संकल पर लिया है और जनता जनारदन कह रही हैं आप लोग कह रहे हैं जिसने जिसने तिन सो सत्तर हटाया जिसने तिन सो सत्तर हटाया उस बीजेपी का तीका तीन सो सत्तर सिटों से होगा बीजेपी के तीन सो सत्तर ही पहुचाएंगे एंडिये को चार सो पार सात्यों यहीं रेवाडी में मैंने पूर्वस सैनिकों को वन रैंक वन पैंशन लागू करने की गारंटी दी थी कॉंग्रेस वाले सिरफ पांसो करोड रुपिय दिखाकार वन रैंक वन पैंशन लागू करने का जूट बोलते थे रेवाडी की वी धरा से लिया गया वो संकल्प मैंने आपके आशिरवाद से पूरा किया अभी तक वार ओपी के तहएट वन रैंक वन पैंशन के तहएट पूर्वस सैनिकों को करीब करीब एक लाग करोड रुपिय मिल चुके हैं और इसके बड़े लाभारती हर्याना के भी पूर्वसैनिक रहे हैं सिप रेवाडी के ही सैनिक परिवारों की बात करो तो उन्हें ओ आर ओपी से छैसो करोड रुपिय से ज्यादा मिले हैं आप मुझे बताईए जितना पैसा रेवाडी के सैनिक परिवारों को मिल ला है उससे भी कम कॉंग्रेस ने पूरे देश के पूर्वसैनिकों के लिए बजेट में रखा था सिर्फ पांचो करोड ऐसे जूट और दोखे बाजी के कारण ही कॉंग्रेस को देश ने नकार दिया है साथ्यों मैंने रेवाडी बात्यों को हर्याना के परिजनों को यहां एम्स बनाने की भी गारंटी दी थी आज यहां एम्स के निर्मान की प्रक्रिया शुरू हो गई है और हमारे राविद्र जी तो इस काम के लिए लगातार वो बोलते कम है लेकिन जो तै करें उतके पीसे लगे रहते हैं आज एम्स का सिलान्यास हुआ है तो मेरी गारंटी की और मैं आपको कहूंगा कि आज उसका सिलान्यास किया है और लोकार पर भी हमीं करेंगे और इसे आपको बहतर इलाज भी मिलेगा युवाओं को डॉक्टर बनने का आउसर भी मिलेगा और रोजगार स्वरोजगार के भी अनेक आउसर बनेंगे रेवाडी में देश का 22 वा एम्स बन रहा है पिछले दस वर्सों में 15 नए एम्स स्विक्रुत किये जा चुके हैं आज़ादी के बात से लेकर 2014 तक देश में करीब 380 मेडिकल कॉलेज बने थे बीते दस वर्सों में 300 से अधिक नए मेडिकल कॉलेज बने हैं हर याणाय में भी हर जिले में कम से कम एक मेडिकल कॉलेज बनाने का काम तेजी से चल रहा है साथ क्यों मैं ऐसे अने गयरंटियां गिना सकता हूं जो देश वासियों के आशिरवाद से पूरी हो चुकी है लेकिन कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड क्या है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड देश की आधे से अधिक आबादी को दसकों तक छोटी छोटी जर्रोंतों से दूर रखना का है तरसाने का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड सिर्फ एक परिवार के हित को देश और देश वाशियों के हित से उपर रखने का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड इतिहास के सबसे बड़े गोटालों का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड आतंकवाद और अलगाववाद को बढ़ावा देने का है कॉंग्रेस का ट्रेक रिकॉर्ड सेना और सैनी दोनों को कमजोर करने का है ये बातें याद रखनी जरूरी है क्योंकि आज भी कॉंग्रेस की टीम वही है नेता वही है नियत वही है और उन सब की निष्ठा एक ही परिवार के लिए है तो नीती भी तो वही होगी जिसमें लूट है ब्रच्चाचार है बरबादी है साथियों कॉंग्रेस सोचती है कि सक्ता में रहना उसका जन्मसीत अधिकार है इसलिए गरीब का ये बेटा जब से पी-म बना है ये एक के बाद एक मेरे खिलाब साजी से करते जा रहे हैं लेकिन इश्वर रुपी जन्ता जनार्दन का असिरवाद मेरे साथ है कॉंग्रेस की हर साजी से सामने जन्ता जन्रार्दन धाल बनकर खड़ी हो जाती है जितना ज्यादा कॉंग्रेस साजी से करती है उतना ही ज्यादा जन्ता मुझे मजबूत करती है अपना आशिरवाद देती है इस बार भी कॉंग्रेस ने मेरे खिलाब सारे मोर्चे खोल दिये है लेकिन मेरे देश की जन्ता का सुरक्षा कबच और जब जन्ता का सुरक्षा कबच होता है जन्ता जनादन का आशिरवाद होते है माता ये बहने धाल बनकर के खड़ी होती है तो संकटों से पार भी निकलते हैं और देश को आगे भी बढ़ाते है और इसलिए आप सब के आशिरवाद से हिंदुस्तान के कौने कौने मैं जो मैं अनुभाव कर रहा हो इसलिए लोग कह रहे हैं NDA सरकार 400 पार एंडिये सरकार एंडिये सरकार एंडिये सरकार सास्यों एक परिवार के महमेफसी कॉंग्रेश अर्यान अभी वुई आगा है आज अपने इतिहास के सबसे दयनियत दौर से गुजर नहीं इनके नेता से अपना एक स्टार्ट अप नहीं समल रहा है ये लोग देश समालने का सपना देख रहे हैं आज कॉंग्रेश के हालत देखिए कॉंग्रेश के पुराने नेता एक एक करके इनको छोड़कर जा रहे हैं जिन्होंने कभी इनके साथ आने का इरादा किया था वो भी इनसे भाग रहे हैं हास्तिती ये है कि कॉंग्रेश के पास अपने कारकरता तक नहीं बचे हैं जहां कॉंग्रेश सरकार में हैं वहां इनसे अपनी सरकारे भी नहीं सभल रही है आज ही माचल में लोगों को देतन और पैंशन देने तक तक में मुश्किले आ रही है करना ठकाले विकास की योजनाओं पर भी कॉंग्रेश सरकार काम नहीं कर पा रही हैं भाई और बैनों एक तरफ कॉंग्रेश का कुशासन है और दूसरी तरफ बीजेपी का सूशासन यहां दस वर्सों से डबल इंजिन सरकार है इसलिए गरीब कल्याण की जो भी योजनाएं मोदी ने बनाई है उनके शत प्रतिशत अमल में हरियाना अव्वल है हरियाना खेती के खेत्र में भी अभूत्पुर्व प्रगति कर रहा है और यहां उद्योगों का दायरा भी निरंतर बढ़ रहा है जिस दक्षिन हरियाना को विकांत में पीछे रखा गया आज वो कही तेजी से आगे बढ़ रहा है देश में रोड हो रेल हो मैट्रो हो उनसे जुड़ी जो बड़ी परियोजना है वो इसी हिस्से से गुजर रही है दिल्ली मुंबई एक्सप्रेस वे के दिल्ली दोसा लाल सोट के पहले चरण का उद्गाटन हो गया है देश का सबसे लंबई एक्सप्रेस में हरियाना के गुरुग्राम पलवल और नू जिलों से होकर गुजर रहा है साथियों 2014 से पहले हरियाना में रेल्वे के विकास के लिए हर वर्ष अवसतन 300 करोड रुप्य का बजेट मिलता था 300 करोड रुप्य इस वर्थ हरियाना में रेल्वे के लिए करीब करीब तीन हजार करोड रुप्य का बजेट रखा गया है अब देखिए कहां 300 करोड और कहां 3000 करोड अर्य अंतर पिछले दर समय में आया है रोतक महम हांसी जिन सोनिपत जैसी नई रेल लाइनों और अंबाला कैंड दप्पर जैसी लाइनों के दोहरी करन से लाखों लोगों का फाइदा होगा ऐसी सुविदाएं जब बनती है तो जीवन भी आसान होता है और कारोबार भी आसान होता है भाई और बैनों इस खेत्र में किसानों को पानी की बहुत समस्या रहती थी राज्य सरकार ने इस समस्या के समाधान के लिए भी सरान ये काम किया है दुनिया की सेंकड़ बड़ी कंपनिया आज हर्याना से चल रही है इसमें बहुत बड़ी संग्या में नव जबानों को रोजगार मिला है साथ्यों हर्याना कपड़ा और परिजान उद्योग में भी अपना नाम उचा कर रहा है देश से निर्याद होने वाले 35 प्रतिशत चे अधिक कालीन करीब 20 प्रतिशत परिदान हर्याना में ही बनते हैं हर्याना के टेक्स्टाइल उद्योग को हमारे लगूद्योग आगे बढ़ा रहे हैं पानी पदहत करगा उत्पादों के लिए फरिदाबाद कपड़ा उत्पादन के लिए गुरुग्राम रेडिमेट ग्रार्मेंट के लिए सोनी पड़ टेक्निकल टेक्स्टाइल के लिए तो भिवानी गैर बुने हुए बस्तों के लिए आज प्रसिद्ध है पिछले दस वरसों में एमसमेज के लिए लगूद्योग के लिए लाखों करोड रुपय की मदद के इंद सरकान ने दिये इसे पुराने लगूद्योग कुटिल उद्योग ये तो मजबूत हुए है हर्याना में हज्जारों में उद्योग भी स्थापित हुए है साथियों रेवाडी तो विश्व कर्मा साथियों की कारिगरी के लिए भी जाना जाता है यहां की पीतल की कारिगरी और हस्त कला बहुत मशूर है अठारा व्यवसायों से सम्मंदी ऐसे पानमपारी कारिगरों के लिए पहली बार पी-एम विश्व कर्मा नाम से एक बड़ी योजना हमने शुरू की है पी-एम विश्व कर्मा योजना से देश बर में लाखों लाभारती जूड रहे हैं बाजपा सरकार इस योजना पर तेरा हजार करोड रुपे खर्च करने जा रही है ये योजना हमारे इन पारमपारी कारिगरों और उनके परिवारों का जीवन बदलने वाली है भाई और बैनों मोदी की गारंटी उसके साथ है जिसके पास गारंटी देने के लिए कुछ भी नहीं है देश के छोटे किसान के पास बैंकों को गारंटी देने के लिए कुछ नहीं था मोदी ने उन्हें पी एम किसान सम्मान ने दी की गारंटी दी देश के गरीब दलीत पिछडे उबिसी परिवार के बेटे बेटियों के लिए बैंकों में गारंटी देने के लिए कुछ नहीं था मोदी ने मुद्रा योजना शुरू की और बिना गारंट का लोन देना शुरू किया देश में अनेक साथी रेडी पट्री ठेले पर छोटा बटा कारोबार करते आए दसकों से ये काम शेहरों में शाथी करते रहे इनके पास भी गारंटी देने के लिए कुछ नहीं था पी-म स्वनिदी योजना से इनकी गारंटी भी मोदी ने लिए है साथियों गाउं के हमारी बहनों की स्थिति दस वर्ष पहले तक क्या थी बहनों का अधिकतर समय पानी के जुगाण में खाना पकाने के लिए लगड़ी या दूसरे इंतजाम में लग जाता था मोदी मुप्त गैस कनेक्शन लेकर आया घर तक पानी का नल लेकर क्या आया आज हर्याना के गाउं की मेरी बहनों को सुवीदा हो रही है समय बच रहा है यही नहीं इस समय का उप्योग बहने अपनी कमाई बढ़ाने के लिए कर पाएं इसका भी इंतजाम किया गया है पिछले दस वर्सों में देश भर में दस करोड बहनों को हमने स्वयम सहायता समों से जोड़ा है इसमें हर्याना की भी लाखों बैने हैं बैनों के इन समों को लाखों करोड रुपय के मदद दी गई है मेरी कोशिश यही है कि जादा से जादा बैनों को लखपती दीदी बना सकूं अभी ताक एक करोड बैने लखपती दीदी बन चुकी है कुछ दिन पहले जो बजट हम लेकर आये हैं उसमें तीन करोड बैनों को लखपती दीदी बनाने का लक्ष रखा गया है हमने नमो ड्रों दीदी योजना भी शुरू की है इसके तहट बैनों के समों को ड्रों चलाने की ट्रेनिंग दी जाएगी और ड्रों दीए जाएंगे यह ड्रों खेती के काम में आएंगे और इससे बेहनों को अत्रिक्त कमाई होगी साथियों हर्याना अद्वूत संभावनाओं का राज्य है मैं हर्याना के फर्स टाइम वोटर्स को जो पहली बार मद्दान करने वाले हैं जो अठारा बीस बाईस साल की उमर के हैं उनको विशेश रुप से कहूंगा कि आपका भविश बहुत उज्वल होने वाला है दबन इंजिन सरकार आपके लिए विश्चित हर्याना बनाने में जुटी है टेक्नोलोजी से टेक्स्टाइल तक टूरिजम से ट्रेड तक हर्च सेक्टर में रोजगार के नए अवसरों के लिए हम प्रयास रथ हैं आज पुरा विश्वा भारत में निवेश के लिए उत्सूख है और निवेश के लिए हर्याना एक उत्तम राज्य बनकर उबर रहा है और निवेश बढ़ने का मतलब है कि नोकरी के नए आवसर भी बढ़ रहे हैं इसलिए डबल इंजिन की सरकार को आपका आशिरवाद ऐसे ही मिलता रहे ये बहुत जरूरी है एक बार फिर आपको एम्स के लिए हजारो करोड रुपी की परियाव जिनाओं के लिए मेरी तरफ से बहुत बहुत बढ़ाई मेरे ताथ बोलिये भारत माता की भारत माता की बहुत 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 धन्यवाद देवियो सजनों आपके करतल धवनी आपके तालियों के गूच के साथ आईए आभार वेक्त करें माननिये प्रधार मंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी का उनके शुभागमन के लिए भी